चौरी चौरा थाना छेत में संदिक्त परिजितियों में शराब की दुकान से हुई लूट का पुलिस ने खुलासा कर दिया है और लूट की पूरी रकम के साथ एक अभ्यूट को ग्रिफतार किया है उसी दुकान में मुनीम के रूप में काम करता था जिसकी पहचान अर्विन कुमार पंडे ने बताया कि दुकान का मुनीव छुट्टी पर अपने घर गया था उसी का लड़का कुछ दिनों से मुनीव का काम कर रहा था दुकान में तीन दिन की कठी हुई रकम पर उसकी नियत डगमगा गई और उसने पहले अपने मालिक को फरजी सुझना बताया कि उसी नहीं लूट की घटना का फर्जी प्लान तयार किया था इस समथ में गोरापुनी से बात करते वे सपिनार अर्विंत कुमार पंडे ने कहा पुलने पूलें पूलें आप कुलें आप को दो है कि ये कल सुबह प्रता आठ बजे सूचना जह हंडेड नमबर पर उठाने पर दी गई कि सराब की दुकान से दो लाग चब्रीश तजार रुपे बाइक सवार लोंगो दौरा तुमंचे दिखा कर लूट लिये गए अब बुस्व में सुबह सुबह जह सराब की दुकान के खुलना ये घर्णा के समय अप्रत्याचित था और भरे बजार में दुकान थी मुकादमा दर्श करके फूस्टाच की गई तो ये आपके सामने ये गजंद्र है उस सराब की दुकान पे राम नगीना नाम का एक ब्यक्ति मुनीम था उसका ही लड़का है तो वो मुनीम छुट्टी पे थे तो ये दो तीम चार्ट दिन से जहाद देख रहे थे इन्होंने पूरी तरह से कहानी प्लांट करके पुलिस को जोटी सुचना दी इनसे जब कड़ाई से पूस्टाच की गई हमारे इंस्पेक्टर और स्पेसलिस योजाद दरा इनका ज् में लोग में जेल बेज रहे जाए हैं गलत होचार के रूपया अपने साथिंगे मादर से घर विज्वा दी तरह दो आले निया हैं निया निया अंत्या में गैऑ दोने इन आण करें